इंग्लैंड के खिलाफ चल रही टेस्ट सीरीज के कैप्टन रोहित शर्मा के लिए ये टेस्ट सीरीज जो है किसी इम्तिहान से कम नहीं लग रही और ये इम्तिहान काफ़ी मुसीबतों भरा फिलहाल नज़र आ रहा है, क्योंकि पहला जो मैच है इस टेस्ट सीरीज का वो तो Team India हार गई और इंग्लैंड को बढ़त मिल गई है, लेकिन अब जो दूसरा मैच शुरू होगा वो होगा दो फरवरी को। लेकिन बात ये है, बड़ी बात ये है, मुख्य खबर ये है कि दो फरवरी को जो मैच होगा ना उसमें चार खिलाड़ी, चार अच्छे खिलाड़ी जो है वो नदारद दिखेंगे। Virat Kohli और मोहम्मद शमी का तो हमें पता ही है, उन्होंने पहले दो मैचेस से छुट्टी ले रखी है। मोहम्मद शमी एक तरफ जहां चोटिल हैं तो Virat Kohli के निजी कुछ कारण हैं जिनकी वजह से वो मैच Team India के साथ फिलहाल नहीं जुड़ पाए हैं। आ, लेकिन दो और खिलाड़ी जिन्होंने पहली पारी में यानी कि पहले मैच में, टेस्ट सीरीज के पहले मैच में अच्छा प्रदर्शन किया, वो भी इस मैच में नहीं दिखेंगे। जी हाँ, वो है Ravindra Jadeja और दूसरे खिलाड़ी हैं KL Rahul. अब KL Rahul और Ravindra Jadeja दोनों ही अच्छा खेले और आप देखिए एक तरफ KL Rahul ने जो अपना क्रीज संभाली और अच्छे रन बटोरे, तो दूसरी तरफ Ravindra Jadeja ने तो बॉल के साथ साथ अपने बल्ले से भी कमाल करके दिखाया। अस्सी से ऊपर उन्होंने रन बटोरे और साथ ही साथ दोनों पारियों की अगर हम बात करें तो उन्होंने पांच विकेट भी चटकाए, यानी कि Ravindra Jadeja और KL Rahul, इन दोनों की कमी भी खलती नजर आएगी। अब रोहित शर्मा के लिए बड़ा सवाल और बड़ा इम्तिहान ये है कि प्लेइंग ग्यारह कैसे वो बनाएंगे और कौन-कौन से खिलाड़ियों को वो रखेंगे, क्योंकि चार दिग्गज उनके फिलहाल तो दो फरवरी वाले मैच से बाहर हैं। आ, हमने बताया आपको कि Ravindra Jadeja, मोहम्मद शमी और साथ ही साथ KL Rahul, ये दोनों तीनों चोटिल हैं और Virat Kohli पहले दो मैचेस से पहले ही छुट्टी ले चुके हैं। और अगर बात करें मोहम्मद शमी की जगह खेल रहे सिराज की, तो सिराज कुछ खास प्रदर्शन इस मैच में नहीं कर पाए और भारत को हार का मुंह देखना पड़ा। अब आपको क्या लगता है कि किस तरह की प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए और रोहित शर्मा किस तरह से अपनी कैप्टेंसी को लेकर अपने आप को एक बार फिर से साबित कर पाएंगे, क्योंकि ये जो पहला मैच हुआ है टेस्ट सीरीज का उसमें रोहित शर्मा की कैप्टेंसी पर भी सवाल उठे और कहीं ना कहीं कैप्टेंसी लैक होती दिखी। तो आपको क्या लगता है कि रोहित शर्मा को अपनी कैप्टेंसी को कैसे साबित करना चाहिए और किस तरह की टीम उनको बनानी चाहिए? फिलहाल क्रिकेट ज्ञान में इस वीडियो में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए क्रिकेट ज्ञान।